डखेद के बारे में बताते हैं जिन से दिन के उजाले में टोल प्लाजा की कैश ट्रे से नोटों की गड़ी सब के सामने सरे आम उठाकर रफू चकर हो गया ये डखेद बड़ा अजीब और अलग है रिपोर्ट देखें आज दिन के उजाले में कुछ ऐसा होने वाला है जिससे आपकी आँखें फटी की फटी रह जाएंगी कुछ ऐसा होगा जिस पर आप यकीन नहीं कर पाएंगे आप अपने टीवी स्क्रीन पर इन तस्वीरों को देख कर दंग रह जाएंगे को आपकी तिजोरी पर कहीं दकैती तो नहीं पढ़ने वाली है कहीं दिन की चकाचौंध में आपके हाथ से आपकी जमापूजी कोई झीन तो नहीं लेगा अगर बशिना चाहते हैं तो ये तस्वीरें आपको देखना बेहत जरूरी है आज एक बंदर डालेगा डकैती सरेयाम बीट सडख होगी डकैती सबके सामने छीने जाएंगे रूपई दिन के उजाले में डकैती डालेगा बंदर ये बंदर इनसान से शातिर डकैत है शांत से इन तस्वीरों के पीछे बहुत बड़ा हमला छेपा हुआ है उतरप्रदेश के कानपूर की है बीच हाईवे पर कुछ ऐसा होने वाला है जिसकी आपने कलपना नहीं की होगी एक सफेद रंग की कार हाईवे पर टोल प्लाजा पर रुखती है कार चालक कुछ समझ पाता उससे पहले ही अचानक वो भौचक्का रह जाता है एक बंदर आकर शातिराना तरीके से भूथ में घुसता है और कैश्ट्रे से लोटो की गड़ी उठा कर रफू चक्कर हो जाता है बगल में ख़ड़ा टोल करमी बंदर से रुपई जिनने की कोशिश करता है लेकिन टकैत बंदर बिना डरी वहीं चक्कर लगाता रहता है टकैत बंदर फिर वापस आता है उसके मुह में नोटों की गड़ी होती है और बेख़ौफ बंदर वहीं अडा रहता है टोलकर में फिर कोशिश करता है लेकिन टकायती में माहिर ये टकायत बंदर किसी की नहीं मानता और आखिरकार बंदर हजानों रुपए लेकर फरार हो जाता है गटबंदन प्रत्याशी पूनम सिना ने जनपत मार्केट में